Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, आज के दिन हम लोग Dhoti Salwar Ki Paper Me Cutting सीखने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है, ये हमारी बेसिक silaicourse का सैंतीसवां दिन है। तो हम लोगों ने छत्तीस क्लासेस कंप्लीट कर लिया है। आज के दिन हम लोग Dhoti Salwar की कटिंग सीखने वाले हैं। जिसने भी मेरी शुरू से क्लासेस नहीं देखा है तो सारी क्लासेस देख लीजिएगा, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप घर पे ही बैठ के आराम से सिलाई सीख सकते हो। तो चलिए हम लोग किस तरह से कटिंग करते हैं इसकी ये सीखते हैं। तो देखो यहाँ पर जो मैंने लिखवाया है सेम इसी तरह से हम लोग इसकी कटिंग करेंगे। और जैसे हमने ड्राफ्ट में समझाया था आपको, जब इसके मैंने आपको थ्योरी लिखवाई थी, तो उसी तरह से हम लोग पेपर में कटिंग करना सीखेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं एक पेपर, ठीक है। इस तरह से मैंने एक पेपर लिया हुआ है। तो मान लो ये हमारा दो मीटर या ढाई मीटर कपड़ा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें दो मीटर या ढाई मीटर तक का कपड़ा लगता है, जैसे मैंने आपको यहाँ पर थ्योरी में लिखवाया था। तो दो मीटर हमारा जैसे नॉर्मल साइज को होता है तो दो मीटर में हो जाता है, वरना ढाई मीटर लगता है। अब जो भी आपने कपड़ा लिया है इसको हम क्या करेंगे, इस तरह से टू फोल्ड में करेंगे। तो इसको हमको लंबाई वाइज टू फोल्ड में करना है, ठीक है। अब हमने इसको टू फोल्ड में किया। तो फ्रेंड्स जब हम इसको इस तरह से टू फोल्ड में कर लेंगे ना, तो आप ये कोने कोई भी उठा सकते हो, ये कोना या फिर ये कोना, कोई भी कोना उठा सकते हो, बस उसको हमको ट्रायंगल शेप देना है। तो देखो जैसे हमने इसको बनाया तो ये भी हमारा ट्रायंगल आ गया, ये भी हमारा ट्रायंगल आएगा। तो आप कोई भी कोना ले सकते हो। तो मान लो मैंने ये कोना ले लिया, ठीक है। अब हमने जैसे इसको इस तरह से लिया, लेने के बाद इसको हम ऐसे रखेंगे। तो ये जो हमारा बंद भाग है ना, हम इधर से नाप नहीं लगाएंगे, इसको हम छोड़ देंगे। तो अब हमको क्या करना है, ये साइड से हमें जो सीधी साइड है ना, यहाँ से हमें अपनी नाप लगाना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपनी लेंथ निकालेंगे। तो देखो यहाँ पर लेंथ हमें किस तरह से निकालना होता है। तो जो भी हमारी लंबाई है उसमें हमें बेल्ट माइनस कर देना है। तो जितने इंच की हम बेल्ट बनाएंगे उतना हमें माइनस कर देना है। तो जैसे यहाँ पर हमने लिखवाया है, आपको जितना भी बेल्ट रखना है, ये देखो मैंने यहाँ पर लिखवाया भी है, तैयार लेंथ में से बेल्ट माइनस किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बेल्ट जितनी भी तैयार रखनी है, सात इंच छः इंच जो भी रखना है, तो उसमें हम यहाँ पर माइनस कर देंगे। और उतना माइनस करने के बाद देखो यहाँ पर हमें क्या करना है, दो इंच हमें ऐड कर लेना है। ये हमने यहाँ पे लिखवाया है, दो इंच हमें ऐड करना है अपनी लेंथ में। तो कितना आएगा हमारा, पैंतीस इंच आएगा। जैसे हमने यहाँ पर चालीस इंच हमें पूरी तैयार लेंथ चाहिए, सात इंच की हम बेल्ट बनाएंगे तो हमारा तैंतीस इंच निकल के आया, सात इंच हमने माइनस कर दिया। अब तैंतीस इंच जो आया है इसमें हमें दो इंच ऐड कर लेना है सिलाई मार्जिन के लिए, ठीक है। हमने ये अभी देखो नीचे मोहरी के लिए हमने यहाँ पे कपड़ा नहीं लिया है, क्योंकि मोहरी हम अलग से कपड़ा लेके बनाएंगे, तो इसलिए हमें सिर्फ दो इंच लेना है। हमने जो अब दो इंच ऐड किया तो पैंतीस इंच आया। बस अब हमको ये लेंथ यहाँ से यहाँ तक पैंतीस इंच की रख लेनी है। तो मान लो ये हमारा यहाँ तक आया, ठीक है, ये हमारा यहाँ तक आया। अब हमने ये निशान लगा लिया पूरा, तो पूरी लंबाई हमें निकल आई। आपको पता चल गया कि हमें कैसे निकालना है। हमारा जो भी बेल्ट है, बेल्ट को लंबाई में माइनस कर देना है, उसमें हमें दो इंच प्लस कर लेना है। तो इस तरह से हमें यहाँ पर अपनी लंबाई मिल जाएगी। देखो फ्रेंड्स, अब लंबाई निकालने के बाद यहाँ पे हमें मोहरी का निशान लगाना होगा। तो मोहरी हम कितनी लेंगे, हमने मोहरी पाँच इंच लिख के रखा हुआ है, तो हमें पाँच इंच तैयार मोहरी चाहिए। तो यहाँ से कपड़े के बंद भाग से हम मोहरी के लिए निशान लगाएंगे। तो ये हमने पहले पाँच इंच पर निशान लगा लेना है, जहाँ पे भी आ रहा है, ठीक है, जितना आ रहा है इतना आया, जो भी आया मोहरी के लिए हमने निशान लगाया, उसमें हमें एक इंच प्लस करना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मान लो ये हमारे दो निशान आए, ये हमारी लंबाई है। अब इसके बाद क्या करेंगे, हमको यहाँ पर इसी तरह से नहीं कट करना है, हम यहाँ से तीन इंच नीचे लेंगे। ये हमको जो हमने लंबाई निकाला है ना, तीन इंच नीचे लेंगे। इसके बाद फिर हम क्या करेंगे, इधर साइड को ऐसे यही वाले लंबाई पे हम यहाँ पर इस तरह से निशान लगा लेंगे, यानी कि एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारी कटिंग यहाँ तक होगी। हमने इसको इस तरह से क्यों किया, क्योंकि अगर आप यहाँ से कट कर दोगे तो ये आपकी गोलाई बहुत वैसी आएगी। देखो अब जैसे आप यहाँ से ऐसे कट कर दोगे, ये हमारा कपड़ा कुछ इस तरह से कट होगा, तो ये हमारी मोहरी ऐसे बन जाएगी। तो इस तरह से तो नहीं बनाना है हमको, मोहरी बिल्कुल सीधी बनाना है। तो आप इस तरह से कट करोगे तो ये हमारी मोहरी कुछ इस तरह से निकल के आएगी। इसलिए हमको यहाँ पर थोड़ी सी गोलाई करनी होती है। तो बस यहाँ से इस लाइन से तीन इंच नीचे करना है और यहाँ पर ऐसे गोलाई कर लेना है, यानी कि सीधी लाइन यहाँ से फिर खींच देंगे। अब हो गया ये हमारा मोहरी। मोहरी के बाद अब हम आसन देखते हैं। तो आसन को क्या करना है, ये देखो आसन आपको जितना भी रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ जो हमने लिखवाया है, म्यानी कितना हमको निकालना है। तो जितना आपका हिप है तीसरा हिस्सा ले सकते हो या फिर नौ इंच ले सकते हो यहाँ पे। तो मान लो आपने तीसरा हिस्सा लिया, तो जो भी तीसरा हिस्सा आ रहा है उसमें से एक इंच ऐड करना है। अब हम यहाँ पर सात इंच बेल्ट के लिए माइनस कर देंगे, जितने इंच की हम बेल्ट तैयार करेंगे। तो ये हमारा कितना आया, आठ इंच आया, ठीक है। तो बस अब हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक आठ इंच पर एक निशान लगाएंगे और दो इंच अंदर की साइड को डाउन कर देंगे। तो दो इंच ये हम किसी भी, यानी कि हर एक साइज में हमें दो इंच अंदर की साइड डाउन करना है। अब इसके बाद यहाँ तक एक लाइन खींच लेंगे।
ये हमने एक लाइन खींच लिया। इसके बाद यहाँ पे ऐसे हल्की सी गोलाई कर लेना है आसन पे, जिससे हमारे आसन पे खिंचाव नहीं होता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने यहाँ पर निशान लगा लिया। अब इसके बाद क्या करना होता है, यहाँ पर हमें अपने सेव पट्टी से निशान सेव दे देना होता है। अगर आपके पास सेव पट्टी नहीं है तो बस आपको यहाँ से इस तरह से हल्की सी गोलाई करते हुए ऐसे निशान लगा लेना है हाथ से ही, ठीक है। तो मैं जब कपड़े पे बताऊंगी तो वहाँ पे आपको अच्छे से समझा दूंगी कि सेव पट्टी से किस तरह से लगाना है। मेरे पास सेव पट्टी है, उसी से आपको समझाऊंगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारे साइड के निशान कंप्लीट हो गए हैं। अब देखो यहाँ पर हम कोने पे आ जाते हैं, तो इस कोने पे भी थोड़ा सा वर्क करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, डेढ़ इंच यहाँ से इस तरह से अपना इंची टेप रखना है इस तरफ को, ठीक है। जो जहाँ पे भी डेढ़ इंच आ रहा है बस हल्की से यहाँ पे डेढ़ इंच पर गोलाई कर लेना है। तो ये गोलाई हमें ज़रूरी होती है क्योंकि यहीं से फिर हमारा जो धोती वाला सलवार में जो प्लेट पड़ती है ना, तो यहीं से बिल्कुल अच्छे शेप में आता है। इस तरह से ये हमने यहाँ पर गोलाई किया। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ही कट कर लेंगे। ये जो है हमारा यहाँ पर पूरा हमें घेर ले लेना है, जितना ही घेर आएगा उतना ही अच्छा हमारा यहाँ पर सलवार बन के तैयार होगा। अब हम इसको साइड से पूरा कट कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर लिया है। ये जो हमारा कपड़ा बचा हुआ है यहाँ से हम ऊपर की बेल्ट निकालेंगे और नीचे जो हमें मोहरी के लिए कपड़ा चाहिए वो लगेगा, तो इसी से हमारा निकल आएगा। अब मैं देखो आपको एक बार इसको निकाल के दिखा देती हूँ। तो ये हमारे दोनों पैर के लिए हो गया, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा घेर आएगा। ये देखो ये हमारे साइड से सिलाई फिटिंग वाली होगी। यहाँ पर हमारी प्लेट्स पड़ेंगी, ये जो हमारा कपड़ा है तो देख सकते हो आप इस तरह से है। यहाँ पर हमारी प्लेट पड़ेंगी, तो जब हम यहाँ पर प्लेट डालेंगे गोलाई में तो यहाँ पर फिर इस तरह से हमारा जो धोती बनता है वो बनता चला आता है। ये जो हमारा कोना निकला हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारे dhoti salwar की कटिंग हो गई है। अब मैं आपको बेल्ट कट करना बता देती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स जो हमारा साइड से कपड़ा बचा हुआ है अब हम उसको ले लेंगे, यहीं से बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो एक साइड से हमको क्या करना है, जितना हमको तैयार रखना है बेल्ट, जैसे हमें सात इंच तैयार रखना है तो हमको सात इंच पर ये निशान लगाना है, ठीक है। ये हमने सात इंच पर निशान लगाया। इसके बाद यहाँ पे हमें दो इंच मार्जिन लेना है, तो यानी कि ये हमें पूरा नौ इंच का लेना है। तो अब हमने ये जो नौ इंच लिया है तो वहाँ से हम इस तरह से ये हमको विड्थ यानी कि चौड़ाई हमें कितनी रखनी है, तो ये चौड़ाई हमको रखनी है जितना भी हमारा कमर है। पहले तो हमको कमर को क्या करना है, उसको जितना कमर है, जैसे मैंने यहाँ पे आपको लोगों को बताया था कमर कितनी है हमारी तीस इंच है, तो तीस इंच में हमको क्या करना है, चार इंच ऐड कर लेना है, तो ये आ जाएगा चौंतीस इंच। अब हम चौंतीस इंच, तो हमने चार इंच क्यों किया ऐड, क्योंकि हमें लूजिंग भी चाहिए अपने बेल्ट में, बिल्कुल फिटिंग का तो चाहिए नहीं। अब जो आ रहा है उसको हम क्या करेंगे, दो से डिवाइड कर देंगे, जितना आएगा यानी कि इसका हम आधा कर लेंगे तो सत्रह इंच आया। अब जो भी आया उसमें हम फिर से दो इंच प्लस कर लेंगे और बस यहाँ पर हमें क्या करना है, इतने पे निशान लगा लेना है। तो इस तरह से ये हमारी यहाँ पर बेल्ट कट होगी। तो फ्रेंड्स अब ये जो हमारा 19 इंच यहाँ तक आया है, अब हम यहाँ से इस तरह से एक लाइन खींच लेंगे तो बस यहाँ पर हमारी इतनी बेल्ट हो जाएगी। अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। ये हमने बेल्ट कट कर लिया। अब ये जो हमारा साइड से कपड़ा बचा हुआ है तो हमारा ये मोहरी कितना है, पाँच पाँच दस इंच है। तो देखो ये दस इंच होगा ना, जब हमने यहाँ पर पाँच इंच पर निशान लगाया और एक इंच प्लस करके लिया तो कितना आएगा, ये हमारा छः इंच आया। तो छः इंच का हम कितना करेंगे, बारह इंच। तो हमारा ये पूरा बारह इंच है कपड़ा, तो हम यहाँ पर बारह इंच के लंबाई पर ये लेंगे, ठीक है। तो पूरा एक सिंगल कपड़ा बिल्कुल लंबाई में कपड़ा लेना है। तो ये हमने पूरा बारह इंच पर निशान लगाया। इसके बाद इसकी चौड़ाई आपको जितनी भी रखनी है, मोहरी की चौड़ाई आपको जितनी रखनी है आपको वो लेना है। दो इंच की रखनी है, तीन इंच की रखनी है, चार इंच की रखनी है, तो जितनी भी रखनी है फ्रेंड्स उसमें से आपको एक इंच प्लस करके लेना है। बस यहाँ पर इस तरह से निशान लगा लेना है। अब ये निशान लगाने के बाद इस तरह से लाइन खींच लेंगे तो हमें दोनों मोहरे के लिए सेम इतना इतना ही कपड़ा चाहिए। तो बस यहाँ पे डबल फोल्ड में मेरा कपड़ा पेपर रखा हुआ है, तो यहाँ से दोनों सलवार के लिए मोहरे मिल जाएंगे। बस इसको ऐसे ही कट कर लेना है। तो ये हमारी कटिंग हो गई। अब हमारे पूरे सलवार की कटिंग हो गई है। अब हम इसको कैसे बनाते हैं वो मैं एक बार आपको समझा देती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, ये हमारा मोहरी वाला कपड़ा है, तो इसको हम डबल फोल्ड में कर देंगे, इस तरह से यहाँ पे लगाएंगे। तो यहाँ पे हम बकरम डाल के अपनी मोहरी फिर कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारी यहाँ, यहाँ पर मोहरी आएंगी और ये जो हमारा है बेल्ट है, तो ये हमारा बेल्ट ऊपर इस तरह से आएगा। अब ये हमारी जो कलियां निकली हुई हैं पैर की, तो यहाँ पर इतने ही बेल्ट में ये पूरा हमारा एडजस्ट हो जाएगा और ये सारी हमारी यहाँ पर प्लेट पड़ जाएगी। तो इस तरह से हमें इसकी स्टिचिंग करनी होती है और इस तरह से कटिंग करनी होती है। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। जहाँ पे भी क्लियर नहीं हुआ है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसकी बोर्ड पर ड्राफ्टिंग सीखने वाले हैं बहुत अच्छे तरीके से। उसके बाद हम लोग कपड़े पे कटिंग और स्टिचिंग सीखेंगे, जिससे कि आपका बेस क्लियर हो जाएगा। तो आप कपड़े पे कट करने में बिल्कुल भी घबराओगे नहीं। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।